नमस्कार दोस्तों, मैं Muneesha Muneesha fashion hub boutique से welcome back to my channel how the जोश। यस दोस्तों, जोश हाई रहना चाहिए। दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे हल्दी फंक्शन की ड्रेस और उसके बारे में हम बताएंगे कि हमने कैसे कैसे उसको डेकोरेट किया। तो उससे पहले हम लेते हैं थोड़ा सा मोटिवेशन। जैसा कि हम डेली हर सक्सेसफुल वुमेन के बारे में बात करते हैं, तो आज फिर हम बात करेंगे, आज हम बात करेंगे अन्ना चांडी के बारे में। जस्टिस अन्ना चांडी, जिनका जन्म 1905 में हुआ, त्रिवेंद्रम में हुआ दोस्तों। वो भारत की पहली महिला न्यायालय में न्यायाधीश थी। दोस्तों वो उच्च न्यायालय के अंदर न्यायाधीश थी। इस पद पर वो भारत की पहली महिला थी। भारत के अंदर वो पहली महिला थी और पूरे विश्व के अंदर वो दूसरी महिला थी इस पद पर। दोस्तों उस टाइम में आप देखिए अन्ना चांडी कैसे इस पद पर पहुंची होगी। और दोस्तों हमें तो सिर्फ एक डिज़ाइनर बनना है और अपने काम पर आगे बढ़ना है, तो हम अन्ना चांडी जी से मोटिवेशन लेते हुए अपने काम पर बढ़ते हैं। तो आज हम आपको दिखाते हैं हल्दी फंक्शन की ड्रेस। दोस्तों ये शॉर्ट नोटिस में हमने तैयार की हुई है। देखो मुझे रात को ही, मैंने ये पूरी रात बैठ के इसको बनाया। मुझे शाम को कस्टमर का कॉल आया कि हल्दी फंक्शन के लिए उनको ड्रेस चाहिए, तो आप प्लीज़ अपना फैब्रिक लेके और इस इस रेंज में मुझे ड्रेस चाहिए और जल्दी से रेडी करो। तो शाम को दोस्तों मैं मार्केट में गई तो मुझे कुछ नहीं मिला। रेयॉन का मुझे अच्छा फैब्रिक लगा तो मैं रेयॉन लेके आई हूँ। रेयॉन काफ़ी अच्छी रेयॉन है ये, डेढ़ सौ रुपये मीटर वाली रेयॉन है ये, बहुत प्यारी बिल्कुल सॉफ्ट रेयॉन है। तो दोस्तों मैं शाम को ये फैब्रिक लेके आई हूँ, पूरी रात मैंने इसको बैठ के बनाया है प्लेन फैब्रिक से। ये देखो कितनी अच्छी हमने इसमें खुद से ये हैंडवर्क है दोस्तों, जो ये हमने पैच तैयार किया हुआ है, इसमें ये लेसिज से तैयार किया हुआ है। इसमें दो तीन लेसिज लगी हुई हैं, लेसिज से तैयार किया हुआ है। और देखिए इसमें बेल्स वाली हमने इसमें स्लीव्स निकाली है दोस्तों, और स्लीव्स पे डाली हमने हैंगिंग लेस, जो कि एकदम प्यारा लुक आ रहा है। हमने नीचे दिया है इसमें बॉर्डर, इसमें निकाला हमने गोटा पत्ती का design और जिग जैग समोसा लेस निकाल लिया है। ये हमने हॉरिजॉन्टल लाइन में इसका पूरा बॉर्डर तैयार किया है दोस्तों। इसके नीचे हमने लगाया है अतरंगी प्लाजो, जो कि पूरा फेमस हो चुका है, बहुत अच्छी लुक आ रही है। नीचे भी हमने इसमें देखिए, नीचे भी हमने इसका एक बॉर्डर दिया हुआ है अतरंगी प्लाजो में, और गोटा पत्ती से हमने इसको वर्क किया हुआ है। दोस्तों चंडीगढ़ सेक्टर सत्रह में मैं विजिट के लिए गई हुई थी, तो जैसे ही मैंने मॉल में जाके विजिट किया तो मुझे कुछ ड्रेसेस नज़र आई, और हर ड्रेसेस पे दोस्तों जो फंक्शन थी, जो मेहंदी के लिए थी, तो कुछ ऐसा बना हुआ था, पैचेस वगैरह लगे हुए थे। तो आप सोचो उस ड्रेसेस का प्राइस कितना होगा।
आपको यकीन नहीं आएगा, 10 से बारह हज़ार तक की वो ड्रेसेस थी। तो देखिए दोस्तों, हमने कितने कम उसमें हमने ये 10 से बारह हज़ार की ड्रेस तैयार की हुई है। यही शोरूम के अंदर लगी हुई ड्रेस 10 से बारह हज़ार की होती है दोस्तों, और जबकि उनके पास टेपिंग भी नहीं थी। तो हमारा काम देखिए आपने, बैक में भी कितनी फिनिशिंग और फिनिशिंग पट्टी से काम, ये देखिए बैक में भी पूरी फिनिशिंग पट्टी डाली हुई है और पूरा अच्छे से काम किया हुआ है दोस्तों। यानी कि इतना अच्छा काम हम कर सकते हैं दोस्तों, फिर पीछे क्यों, हमें रुकना नहीं है। और आज हम सीखेंगे पैच बनाना। पैच से दोस्तों आप अच्छे अच्छे फंक्शनों की ड्रेस खुद से design कर सकते हो, घर बैठे घर बैठे कमा सकते हो महीने के लाखों रुपए। शोरूम में आपको जाने की पड़ेगी नहीं ज़रूरत, और घर में ही कर सकते हो आप अपनी ड्रेस से रेडी, अपनी भी कर सकते हो, दूसरों को भी कर सकते हो और इस बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। तो आज हम सीखेंगे पैच बनाना। तो चलते हैं काउंटर पे कि पैच कैसे बनाते हैं। चलने से पहले हम आपको एक मेन चीज़ बताते हैं कि हम इस पर दुपट्टा कैसा कैरी करेंगे। ये देखो, जो हमने इसमें ये जो पैच बनाया है, इसमें हमने मर्जेंटा कलर का टच दिया है। तो हम दोस्तों इसमें मर्जेंटा कलर का दुपट्टा भी दे सकते हैं, बट ये दुपट्टा मेरा है, ये कस्टमर का नहीं है। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये भी पूरा तैयार किया गया है दुपट्टा, मैंने डाई कराया है। ये जॉर्जेट का है, इस पर यह सीक्वेंस लगा हुआ है, गोल्डन कलर का सीक्वेंस लगा हुआ है। तो मिरर वर्क की मैंने इसमें लगाई है लेस, हम इसको देख दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ये दुपट्टा भी कैरी कर सकती हैं मैडम, कितनी सुंदर लग रही हैं, बड़ा प्यारा लग रहा है। तो दोस्तों ये दुपट्टा भी हम इसके साथ कैरी कर सकते हैं और खुद से बना सकते हैं। मर्जेंटा कलर का लुक येलो पे अच्छा जा रहा है, ग्रेस अच्छी आ रही है येलो पर। और फंक्शन, शादी का फंक्शन हो तो ये येलो और मर्जेंटा, ये कलर इनकी ग्रेस ही अलग आती है। मेकअप हेयर स्टाइल पे ये कलर काफ़ी जचते हैं दोस्तों। तो हम इस पर जो दुपट्टा लगाएंगे वो लगाएंगे मर्जेंटा कलर का। अब हम चलते हैं काउंटर पर। तो दोस्तों बनाते हैं पैच। पैच के लिए हमारे पास थोड़ा-थोड़ा कुछ मटेरियल बचा हुआ है, जैसे लेस के कुछ टुकड़े बचे हुए हैं और जो थोड़ा-थोड़ा सामान है, थोड़ा सा ये भी लेस है, गोटा पत्ती बची हुई है। दोस्तों ये है संटून का फैब्रिक, ये सिंथेटिक संटून होती है। जैसे कि आप लोग जानते होंगे दोस्तों, संटून दो प्रकार की होती है, एक कॉटन सेंटून होती है और एक सिंथेटिक होती है। तो ये सिंथेटिक है। वैसे ये लाइनिंग के लिए भी यूज होती है, बट ये ज़्यादा लाइनिंग के लिए नहीं लगाते। इसकी पाइपिंग बड़ी अच्छी निकलती है, बहुत अच्छा ब्यूटीफुल बन जाता है सूट। दोस्तों इन्हीं मटेरियल का यूज करके हम सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे सूट बना सकते हैं। एक डिजाइनर क्या होता है, जो कि सूट में जान डाल दे, सूट बोलने लगे यस मुझे रेडी किया गया है। तो एक सूट को हम कैसे बना सकते हैं? हमें कोई भी चीज़ करनी हो ना तो हमें दिल से करना चाहिए। दिल से हम कैसे कर सकते हैं, उस पर पूरा कॉन्सन्ट्रेट कर कर और उसमें जान डाल सकते हैं। हर एक चीज़ को इंजॉय के साथ, टेंशन मत लीजिए, इंजॉय से काम कीजिए। दोस्तों जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, मैं कुछ भी वेस्ट नहीं जाने देती हूँ। मेरे पास छोटे छोटे पीस जो भी बच जाते हैं, ये देखो आप आइडिया लगा सकते होंगे। ये देखो ये क्या है, ये बिल्कुल छोटे छोटे पीस है, ये भी मैंने संभाल कर रखे हुए हैं क्योंकि मैं इनसे डिज़ाइनिंग करती हूँ। ये मान लो मैंने कुछ बटन के टाइप में मैं ऐसे यूज कर सकती हूँ, इसको ऐसे टच करके हेमिंग द्वारा इसको लगा सकती हूँ, इसको ऐसे ऐसे कट करके वी में ये जिग जैग भी बना सकती हूँ। ये देखो मैंने छोटे छोटे टुकड़े भी रखे हुए हैं। फिलहाल हम जैसे मैंने हल्दी की ड्रेस पे पैच बनाया है, मुझे पैच वो ही रेडी करना है, तो उसके लिए लेते हैं हम ये लेस है। लेस का मेरे पास थोड़ा ही पीस है, कुछ उस ड्रेस में लग गया तो यही पीस बचा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों हम करेंगे इसको पेस्ट, फ्यूजिंग पेपर से हम करेंगे पेस्ट। बट पैच में आपको डिफरेंट डिफरेंट पैच बताऊंगी, सब चीज़ें क्लास में आपको वन बाय वन आपको एक एक चीज़ मिलेगी, क्योंकि हर वीडियो में तो हर चीज़ नहीं दिखा सकते, वीडियो लंबा हो जाता है दोस्तों। तो आपको एक एक चीज़ अच्छे से सीखने को मिलेगी। तो आज हम बनाएंगे पैच। ये देखिए ये ग्रे कलर है, तो ग्रे कलर हम इसको डालेंगे समर के कलर में, मतलब हम इसको फंक्शन के कलर में नहीं डालेंगे, जो समर के फैब्रिक आते हैं जो सिले जाते हैं उसमें डालेंगे। बट हमें क्या रेडी करना है दोस्तों, देखो हम ऐसे ही कुछ भी नहीं लगा सकते, हमें देखना होगा कि ओकेजन क्या है, किस ओकेजन से किस पर्पज से हम ड्रेस रेडी कर रहे हैं। या पिकनिक के लिए जा रहे हैं तो हमें क्या कौन सी लेसेस यूज़ करनी है, शादी के लिए तो हमने कौन सी यूज़ करनी है, हैवी लो।
हर क्वालिटी होती है, तो हमें उसी के अकॉर्डिंग, तभी तो डिज़ाइनर बनोगे। पेशेंस रखिए, हम क्या-क्या बताते हैं वो ध्यान से सुनिए। अब हम हल्दी के लिए बना रहे हैं तो हमें चाहिए ब्राइट कलर, गोल्डन। आपने देखा होगा कि शादी में रेड, गोल्डन, मर्जेंटा ये सब कलर चलते हैं, तो हमने इसीलिए मर्जेंटा का पीस लिया है। हम उठाएंगे मर्जेंटा लेस और इसमें लगाएंगे हम गोट ये समोसा लेस। ये देखो दोनों साइड लगाएंगे हम समोसा लेस, जबकि एक समोसा लेस हम किस लिए लगाएंगे? फैब्रिक को अंदर ले जाने के लिए, गुम करने के लिए। दोस्तों अब पैच बना रहे हैं तो गुम भी तो होगा ना, ऐसे तो नहीं हम ऐसे ही सिलाई तो नहीं लगाएंगे, सिलाई लगी तो अच्छी नहीं लगी, क्योंकि हम प्रॉपर हैंड वर्क कर रहे हैं। ये हैंड वर्क हुआ दोस्तों लेस के साथ, तो हम इसमें करेंगे। और ये हमने उठाया है गोटी पत्ती, इसका हम ऐसे design निकाल लेंगे। तो मशीन पे बना के दिखाऊं, वैसे तो आप परफेक्ट हो गए होंगे, मुझे लगता है आप खुद ही बना लोगे। मेरी कोशिश रहती है दोस्तों आपको छोटी-छोटी बातें डिटेल में समझाने के लिए। अगर मैं देखो जल्दी जल्दी बना के दिखा दूं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, लेकिन मैं इन द सेंस फैशन उसके हिसाब से आपको एक एक चीज़ बताती हूँ, ओकेजन के हिसाब से भी कि हम इसमें क्या-क्या डाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना, पूरा अच्छा पैच बनेगा। तो अब हम चलते हैं मशीन पर। लीजिए, तो हमने क्या किया, इसमें सेंटर बना लिया है। प्रेस से सेंटर बना सकते हो आप, और जो हमने बीच में लेस लगानी है उसका भी सेंटर बना लीजिए। बट हम प्रेस से सेंटर बनाना गए हैं भूल, तो हम चौक से करेंगे। मैं इसका चौक से सेंटर बना लेती हूँ। ये देखिए हमने चौक से इसका सेंटर बना लिया है। तो हम सेंटर से सेंटर मिलाएंगे। अच्छा ये पट्टी है बड़ी, हमारे पास जो पैच है बनाना है हमने, लेस है छोटी, तो हम इसको कट करेंगे और छोटा बनाएंगे। ये देखिए दोस्तों जो हमने फैब्रिक लिया है ये हमने सीधा रखना है और लेस इस पर रखनी है उल्टी। नजर आ रहा है? लेस हमने उल्टी रखनी है, ये याद रखना।
अब हम करेंगे इसको सीधा, लेस हमने अब करनी है सीधी। ये देखिए, ये हमारा हो गया पैच गुम। ये जब हम प्रेस लगाएंगे एकदम से बैठ जाएगा ये। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पूरा गुम हो गया, हमने अंदर की साइड कर ली है और प्रेस लगा सकते हो आप इस पर। अब हमने जैसे इसका बीच बनाया था, अब हम इधर सेंटर हमने चौक से बनाया था तो हम इसको मिलाएंगे। हम एक सीम को करेंगे मोटा, मोटी चाल से हम एक सिलाई लगाएंगे बीच में, सेंटर में, ताकि हमारा पैच हिलेगा नहीं। ये देखो लग गया ना, दोनों तरफ से ओपन और बीच में। अब हम ऐसे ही तो पैच नहीं बनाएंगे ना, अब हम लगाएंगे इसमें समोसा लेस, अंदर की साइड भी लगाएंगे। जो हमने लेस लगाई है इसको गुम करने के लिए हम एक और समोसा लेस लगाएंगे, दोनों साइड लगाएंगे। विजिट करते हो ना, सर्वे वगैरह तो करते ही होंगे आप लोग, तो आप देखना ये बुटीक के पीस कितने कॉस्टली पड़ते हैं। बुटीक की बात ही अलग होती है, बुटीक का पीस बिल्कुल डिफरेंट होता है। ये देखिए दोस्तों, लगभग हमारा पैच रेडी होने वाला है। अब हम लगाएंगे ये गोटा पत्ती। एक स्टेप हम इसका घुमाएंगे क्योंकि इसमें स्पेस कम है, तो हम एक स्टेप इसमें घुमाएंगे। जब भी आप कोई लेस लगाते हो दोस्तों, ये ध्यान रखना है, हमें लेस को खींचना नहीं है, लेस को सिर्फ फिंगर के साथ ऐसे हल्के हल्के से ऐसे देखो जैसे मैंने किया हुआ है, ऐसे मैंने खींचा नहीं हुआ, बस मैंने ऐसे इधर उधर से ऐसे सेट किया हुआ है कि इधर उधर ना जाए। ऐसे ही दोस्तों हम दूसरी साइड में करेंगे। हम नीचे से इसको घुमा भी सकते हैं ऐसे।
ये देखिए दोस्तों, पैच बन के हो गया रेडी। बताइए कितना अच्छा पैच बना है ये। वाह दोस्तों, कितना अच्छा पैच बना है ये। इस पैच के द्वारा दोस्तों हम महंगी महंगी ड्रेसेस बना सकते हैं। और मैंने आपको, मुझे लगता है ये पैच सब हर कोई बना सकता है, जो बिगनर है वो भी बना सकते हैं। इसको बस हमें अपने माइंड से हल्का सा design करना है। मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट पैच बनाने सिखाऊंगी दोस्तों। आप अगर कहीं भी विजिट के लिए जाते हो तो अब दोबारा, अब के बाद यानी कि जब भी आप जाते हो विजिट के लिए या कहीं पर भी जाते हो तो आप ये नज़र मारना कि वहाँ पर क्या-क्या बना हुआ है, तो आपको ये पैच ही नज़र आएंगे। तो पैच में मैं आपको काफ़ी वैरायटियाँ समझाऊंगी दोस्तों, बट ये सब चीज़ें मैं आपको क्लासेस में बताऊंगी। दोस्तों आपको design को इमेज करना है, कैसे कैसे आपको सोचना है कि हम इसको कैसे उतार सकते हैं, लेसेज में कैसे, पैच में हम उस design को उतार सकते हैं। फैंस ऑफ सेंस भी उसकी अच्छी लगे, देखने में वो अट्रैक्टिव लगे और कीमती लगे। दोस्तों मैं बताना चाहती हूँ कि मैं जल्दी क्लासेस शुरू कर रही हूँ। दोस्तों वीडियो शेयर करने के लिए मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ कि वुमेन पावर को आपको पहचानना होगा और हर लेडी तक हमें ये पहुंचाना होगा कि वो भी एक डिज़ाइनर बन सकती है और अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है। दोस्तों हम मिलकर ही, हमें क्या इंस्टा या फेसबुक पे जो कि बने रहना है, नहीं, जैसे ये सक्सेसफुल, हर लेडी सक्सेसफुल बन सकती है दोस्तों। जैसे कि मैं आपको स्टोरी दिखाती हूँ, डेली की डेली एक स्टोरी सुनाती हूँ, एक सच्ची घटना बताती हूँ कि कैसे स्ट्रगल करके लेडीज़ आगे पहुँचती है। तो दोस्तों आने वाले टाइम में शॉर्ट्स, वीडियो, रील्स लेडीज़ पर बने तो उनकी पावर पर बने, सक्सेसफुल वो कैसे बनती है इस पर बननी चाहिए। इसीलिए बोलती हूँ वीडियो को आगे से आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि क्लासेस में सब लोग हमारे साथ जुड़ सके। ये देखिए कितना सुंदर और ग्रेसफुल ये डिट्टो पैच बना हुआ है, जो मैंने अभी आपके सामने ये पैच बनाया है। तो कितना प्यारा ये पैच नजर आ रहा है दोस्तों, वाओ। इस पैचेज को हम अपने माइंड से कुछ क्रिएटिविटी के द्वारा हम कैसे कैसे कर सकते हैं। देखो वैसे तो मैंने इस पर ये लेस लगाई है, बट अगर हम यहाँ पर पैच नहीं लगाते, ये पैच हम बाजू में भी लगा सकते हैं दोस्तों।
स्लीव्स में देखो इसका एकदम यूनिक लुक आ जाएगा, नजर आ रहा है, फैशन ऑफ सेंस डिफरेंट। ऐसे देख के हो जाएगा कि वाह मुझे तो ये परचेज करना है, मुझे तो ये परचेज करना है। तो ऐसा पीस आपको बनाना है। बुटीक का पीस यही होता। बुटीक के बारे में, मटेरियल के बारे में सब कुछ मैं आपको क्लासेस के अंदर बताऊंगी दोस्तों। इतना ही नहीं, कुछ यूनिक और कुछ डिफरेंट क्या होता है, ट्रेंड क्या होता है, अटपटा। ट्रेंड क्या होता है, अटपटा, कुछ भी डिफरेंट। आपने देखे होंगे, अगर आप शो वगैरह देखते होंगे तो उसमें डिज़ाइनर कैसे क्या कटे फटे कुछ भी डालते हैं, तो design यही होता है दोस्तों। अब देखिए हम इधर इधर भी इसको design कर सकते हैं, हिप पर भी हम इसको design करते हैं, और एक पॉकेट का ट्रेंड भी चला हुआ है, तो हम खुद से ट्रेंड चला सकते हैं दोस्तों। कुछ भी बनाकर हम ट्रेंड चला सकते हैं। हिप में भी हम कवर कर सकते हैं और एक पॉकेट के पॉकेट के रूप में भी हम डबल, अगर हम समर सीजन होता है दोस्तों घूमने के लिए, एंजॉय करने के लिए, पिकनिक मनाने के लिए, तो समर में सब अपने बच्चों के साथ बाहर निकलते हैं, तो हम डिफरेंट इस तरह का पैच बना के, बट हम ध्यान रखेंगे कि हमें कलर कौन-कौन से चूज़ करने हैं समर के लिए। ये हम कर रहे हैं फंक्शन, हल्दी फंक्शन के लिए, इसीलिए मैंने मर्जेंटा चूज़ किया है। तो हम इस चीज़ पर भी कलर कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन क्लासेस में पूरा काम करेंगे। दिल खोल के मैं आपको सिखाऊंगी, आप भी दिल खोल के और पूरे जोश के साथ सीखिए। हम ऐसे ही डबल पॉकेट दोनों साइड पैच द्वारा पॉकेट रेडी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने पूरी रात जाके ये ड्रेस रेडी की है, क्योंकि मैंने शाम को, जैसे मैंने पहले बताया, फैब्रिक खरीदा था और अब आपके लिए बनाया मैंने वीडियो। अभी मैंने कुछ भी नहीं खाया है, पहले मैं अब थक चुकी हूँ। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ कुछ नया लेके, तब तक के लिए नमस्कार।